Hello everyone Senpai is here और आज मैं आपको बताना हूँ किस तरीके से हम लोगों ने 300 किलोमीटर से ज़्यादा ट्रैवल किया 12 घंटों से ज़्यादा स्पेंड किया ट्रैवलिंग में just to watch anime movie called Demon Slayer Hashira Training Arc. Literally इतने प्लॉट ट्विस्ट तो demon slayer में भी नहीं थे। हम लोग जो है आठ बजे ही रेडी होने लगे थे और पूरे तैयार वगैरह हो गए थे। दस बजे की ट्रेन थी हमारी और मतलब हमारे घर से 150 किलोमीटर दूर थिएटर था जहाँ पे ये मूवी लगने वाली थी। तो हमारे पास इनफ टाइम था हर चीज़ के लिए, हम एक्स्ट्रा टाइम पकड़ के चल रहे थे और हमारा प्लान था थिएटर के पास जल्दी पहुंचने का और कुछ रील्स वगैरह बनाने का, ऑडियंस से बात करने का। ट्रेन जो है अपने टाइम से लेट चल रही थी और 10 बजे के टाइम पे 11 बजे आई थी, तो हमें वहीं पे इंतजार करना पड़ गया थोड़ी देर, पर कोई इशू नहीं है, हम लोग तो भी रिलैक्स थे बिकॉज हमारे पास मोर देन इनफ टाइम था। एंड ऑफकोर्स हम लोगों ने टिकट खरीद के गए थे। एक टिकट का हमको सेवेंटी फाइव रुपीज़ पड़ा था। एक्सप्रेस ट्रेन की जनरल टिकट ली थी, पर जो ट्रेन आई थी वो थी फुल एसी और हमें इस बात का नॉलेज ही नहीं था। तो हम लोगों ने बहुत आगे तक सर्च किया क्या उसमें जनरल डब्बा है, बट ऐसा था ही नहीं। बहुत आगे तक गए, बहुत आगे तक गए, भागते भागते बहुत थक भी गए थे। बट जब ट्रेन निकलने लगी हम लोग एसी वाले ही डब्बे पे चढ़ गए। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली उस ट्रेन में थी भीड़, आई मीन फटे तक। हम लोग को टॉयलेट के पास ही खड़ा रहना पड़ा था और करीब एक घंटे के पास जो है हमको जगह मिली थी बैठने की। और रिकॉर्डिंग मैंने नहीं किया खड़े होने की बिकॉज वहाँ पे जगह थी ही नहीं। एज यू कैन सी वो गिराने की बात मैंने की और सीट का पता मैंने किया, पर वो आस पड़ोस के लोग बैठ गए और मेरा भाई नहीं बैठ पाया, वो रिकॉर्डिंग करता रह गया। एनीवेज सैड फॉर हिम, मैं तो बैठ गया था, वो भी अच्छे से नहीं बैठ पाया बिकॉज पीछे में थोड़ा सा खाना गिरा हुआ था, वो लोग खाते थे जो एसी को संभालने वाले होते हैं एसी के डब्बे को। यहाँ तक अगर आप सबको देखो ना तो सब कुछ ओके ही चल रहा है, सब कुछ बढ़िया ही चल रहा है बोलो तो। अगर हम लोग को ट्रेन मिल गई है, बैठ गए हैं, ठीक है, लेकिन ये खुशियाँ वाले पल ज़्यादा देर तक नहीं चलते। आने वाले स्टेशन पे जगह भर जाती है और इतनी जहर भर जाती है कि हम लोगों को सीट ऊपर करनी पड़ती है और सबको खड़े रहना पड़ता है। इतने सारे लोग वहाँ पे दम घुटने जैसा होने लगा था, पैक पैक सा लग के मेरे को चक्कर जैसा आने लगा था। और भाई ऐसा हो भी क्यों ना, बिकॉज पूरा पैक था, ऊपर से ये ट्रेन वाला बार बार रोक रहा था, पता नहीं क्यों, ऐसी ऐसी सुनसान जगहों पे जो कि मैं बता भी नहीं सकता। और उतने में ही मेरा झगड़ा भी हो जाता है। जब थोड़ी सी ट्रेन आगे खाली होती है तो मैंने एक अंकल को कहा जो कि नीले जैकेट में भी दिख रहे हैं, चुपके से रिकॉर्डिंग किया हूँ, हाँ सेनपाई की बुरी आदत, पर वो सीट मैंने बोला गिरा देते हैं। वो अंकल ने स्ट्रिक्टली मना कर दिया और बोला कि मैं बुढ़ा होके भी दरवाजे पे खड़ा होना पसंद करता हूँ। I mean come on uncle, आपने टिकट भी नहीं खरीदा है। एनीवेज फाइनली हम लोग पहुंच जाते हैं पटना जंक्शन में, जहाँ पे है पीएम मॉल और सिनेपोलिस, वहीं पे वो मूवी लगी थी। और सच बता रहा हूँ, ट्रेन ने हमारे प्लान की एक कर दी थी, मतलब पूरे प्लान के पे पानी फेंक दिया था। जितनी भी स्क्रिप्ट, जितनी मेहनत की थी, जो भी सोचा था वो सब खराब हो चुका था। क्यों? बिकॉज इस ट्रेन ने फ्रिकिंग चार घंटे ले लिए थे, मतलब एक से डेढ़ घंटे लगते हैं मैक्स टू मैक्स, बट इसने रिकॉर्ड ही तोड़ दिया।
भाई दो पचास हो गया है। पाँच मिनट बाकी है। जल्दी चल।
इतनी अपनी बैंड बजाने के बाद ये चीज़ तो कंफर्म हो चुकी थी कि पाँच मिनट में ऐसा कोई भी चमत्कार नहीं हो जाएगा कि मैं वहाँ पे पहुँच जाऊँगा और वहाँ पे चीज़ें मिस होने वाली है। और यहाँ पे मेरे कुछ प्लान्स थे, जैसे कि ये बहुत ही महावीर जी का मंदिर है, वहाँ पे घूमना था, पर ऑफकोर्स अब मैं ऐसा नहीं कर पाता। फिर भी मैंने ट्राई किया कि कुछ फ़ोटोज़ वीडियोज़ ले पाऊँ, पर नॉट सक्सेसफुल. जल्दी से भागा दौड़ी लग गई थी वहाँ पे, क्योंकि हमें पता भी नहीं ना ऑटो कहाँ पे मिलेगा, हम फर्स्ट टाइम वहाँ पे आए। ऑटो वगैरह ढूँढने में मैंने रिकॉर्डिंग नहीं किया, टाइम वेस्ट नहीं किया, पर ऑटो हमें डायरेक्ट मिल चुका था, ऐसा आपको दिखा रहा हूँ। बट उसमें हमें 15 मिनट्स टू 20 मिनट्स लग चुके थे, 20 मिनट पकड़ लो लग गए होंगे। ऑटो मिलने के बाद वो इतने धीमे धीमे लेके जा रहा था बिकॉज उसे और भी पैसेंजर ढूँढने भी थे, प्लस वहाँ पे था ट्रैफिक बहुत सारा। और ऐसा करते करते उसने लिटरली 15 मिनट लगा दिए हमें पीएम मॉल पहुंचाने में रेलवे स्टेशन से। मतलब कि ट्रेन से उतरने के बाद हमने सिर्फ भागा दौड़ी की है, बिल्कुल भी सांस नहीं लिया। जल्दी से जैसे ही हम पीएम मॉल में पहुंचे, जल्दी से भागते भागते सिनेपोलिस में गए, जो कि सबसे ऊपर फिफ्थ फ्लोर पे होता है। अब ये भी हमें पता नहीं था, पूछ पूछ के गए। वहाँ पे भी हमने जल्दी जल्दी चेकअप वगैरह कराया, बैग वगैरह चेक किया उन्होंने, जल्दी से स्क्रीन के पास घुसे और वहाँ पे थी फटे तक भीड़। और जब फटे तक भीड़ होती है तो सेनपाई जो है इंट्रोवर्टेड हो जाता है, कैमरा के सामने कुछ और बात। तो भी मैंने अपना बेस्ट ट्राई किया एक्स्ट्रावर्टेड बनने की।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे बोल भी सकता हूँ क्योंकि मेरा इंट्रोवर्टेड इंसान बन चुका है। लिया अब आगे आगे।
君たち本体の首を切った
अरे तो सीट वीट वही दिखाएंगे ना। सीट भी दिखाएंगे। मिडल एम है, मिडल की खाली हो जो अच्छी लगी बंद कर देता हूँ।
確かに。
मेरे टर्न होते ही मुझे दो सरप्राइजेज मिले बहुत बड़े बड़े। फर्स्ट की हमारी मूवी मिस हो रही थी, हम 40 मिनट लेट थे एग्जैक्ट टाइम के, तीन बज के चालीस मिनट पे हम एंटर हुए थे, तीन बजे मूवी स्टार्ट हो गई होगी और मुजान का फ्लैशबैक दिखाया जा रहा था। और जो सेकंड सरप्राइज हमें मिला वो थी हाउसफुल, पूरी की पूरी सीटें भरी हुई थी, लोग फटे तक भरे थे, जो हमने सीट बुक की थी बस वही एम्प्टी थी, लड़के लड़कियां मतलब पूरा भाई हाउसफुल। जब तक हम लोग ये सब एनालाइज कर रहे हैं थोड़ा सा रिलैक्स होता है, इंटरवल हो जाता है, हाशिरा आर्क स्टार्ट होने वाला होता है। हमें फटे तक प्यास लगी थी बिकॉज सुबह से एक घुट पानी नहीं पिया था।
पानी पी लेते हैं ले जापानी स्टाइल में।
डेफिनेटली इट फेल्ट नाइस. हर किसी ने एनिमे की टी शर्ट पहन के रखी थी, जिनित्सु की, नारुतो की, मतलब मज़ा आ गया वहाँ पे रह के। एक चीज़ ऑकवर्ड हो गई कि मैंने जो टीके लगा के रखे थे, पूजा करके आया था मैं, वो लोगों को अलग लग रहा था और सब लोग मतलब लाइक घूर भी रहे थे मुझे। एनीवेज जिसके लिए इतना ज़्यादा हार्ड वर्क किया था ना हम लोगों ने, उसका फल लेने का वक्त आ गया था। वो फल को जब हमने खाना चालू किया, the action was good, animation was top class, और ये थी वो शिट जिसके लिए मैंने इतनी मेहनत की, मेरे माइंड में वो चीज़ बोल दी थी। बट सरप्राइजिंगली ये सीन सिर्फ पाँच या दस मिनट तक चला। इसके बाद सब कुछ मिड था, मतलब लाइक लिटरली कैरेक्टर्स किस तरीके से रिकवर हो रहे हैं, कौन सी ट्रेनिंग करेंगे, ट्रेनिंग का भी सीन पाँच दस मिनट तक था। ट्रेनिंग में भी कोई डेप्थ नहीं दिखाया गया कि किस तरह की ट्रेनिंग वो लोग कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बस हल्के हल्के सीन। और सरप्राइजिंगली वो मूवी एंड हो जाती है। वहाँ के लोगों को भरोसा नहीं हो रहा था और मुझे तो भाई मतलब मरने जैसा मन कर रहा था कि इतनी मेहनत किया और ये एंड हो गए। लग रहा था कि एक एनिमे का एपिसोड देखा हो, एक एपिसोड इतना ज़्यादा मेहनत करने के बाद, इतना ज़्यादा बैंड बजाने के बाद। आई I mean mean, मेरे फेस को देखो, मैं बिल्कुल भी एक्टिंग नहीं कर रहा हूँ इस वक्त में, ये नेचुरल फेस है और मुझे पता भी नहीं रिकॉर्डिंग स्टार्ट थी इस समय। और इतना ज़्यादा शौक मुझे इस साल में कभी नहीं लगा होगा। इस साल में पहली बार इतना ज़्यादा मुझे बुरा और शौक एड महसूस हुआ होगा। आई I mean mean, वहाँ के जो ऑडियंस थी, जो वहाँ के लोकल लोग होंगे, वो लोग भी शौक में गए थे कि भाई ये क्या मजाक है, ये कैसे एंड हो सकती है, इसमें मतलब इन्होंने दिखाया ही क्या। बट ये सब का हमारे पास डिस्कस करने का टाइम नहीं था, ना ही किसी और से बात करने का टाइम था, ना ही कोई रील वगैरह शूट करने का टाइम था, बिकॉज ऑलरेडी हम बहुत ज़्यादा लेट हो रहे थे और हमें घर में रिटर्न भी आना था। पाँच बज के बीस मिनट पे ये मूवी एंड हो जाती है। और उसके बाद हम अगेन अपनी रनिंग को स्टार्ट कर देते हैं ट्रेन पकड़ने के लिए, रिटर्न घर आने के लिए, बिकॉज हमने घर में भी इतना ऑफिशियली बताया नहीं है। I mean this shit is freaking insane जो हमने किया। एनीवेज इसके बाद हम डायरेक्ट रेलवे स्टेशन आ गए, ट्रेन पकड़ी, छः बज गए थे। अब डायरेक्ट सीन हम लोग बैठने का दिख रहा है, पर हम लोग बैठे नहीं थे, ठीक है। हम लोग लिटरली बाथरूम के पास जैसे आते वक्त खड़े थे, उससे भी बुरी कंडीशन में खड़े थे और बहुत देर तक खड़े रहने के बाद जाके वो जगह मिली थी जिसमें मैं अच्छे से बैठ भी नहीं पा रहा था, ऐसे झुक के बैठना पड़ा था। आते वक्त भी हमने टिकट खरीदी, सेम कॉस्ट पड़ा दो टिकट्स का वन फिफ्टी। बट भाई सच बता रहा हूँ, इतनी ज़्यादा बैंड अगर मैं बाइक से जाता तो नहीं बचती, पर मुझे नहीं पता था इंडियन रेलवे इतनी ज़्यादा बेकार हो चुकी है। इतनी बैंड बजना तो कॉमन है, बिकॉज हमने ना ही ढंग से खाया है कुछ, ना ही पिया है, और खड़े रहे हैं, आधा घंटा मुश्किल से बैठ पाते थे बस।
हो गया है, टाइम बहुत ज़्यादा लग गया है, हम लोग अब घर भी नहीं जा सकते, अब हमको यही शहर में रुकना पड़ेगा क्योंकि रात हो गई है।
Can you guys believe this कि इस ट्रेन ने साढ़े चार घंटे लगाई है वहाँ से यहाँ लाने में। लास्ट ट्रेन का जो हम पकड़ के गए थे उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और इतना ज़्यादा भाई मैं फटे तक थक गए थे हम लोग, मतलब चलने का मन नहीं कर रहा था एक कदम, पर कुछ और ऑप्शन भी नहीं था। This might look like I am acting, मतलब कर भी रहा हूँ थोड़ा बहुत, बट सच में मेरा माइंड कह रहा था कि ऐसे कर, तेरा सर दर्द दे रहा है। एंड यू नो व्हाट, मेरी लाइफ मुझे सरप्राइजेस देने में डिसअपॉइंट नहीं करती, वो एक और सरप्राइज देती है कि रेलवे स्टेशन के पास हमारी बाइक नहीं आई है। क्यों? बिकॉज आधे दूर में हमारी गाड़ी ख़राब हो गई थी, उसके वजह से हमको 500, 600 मीटर्स चल के जाना पड़ा बाइक के पास। इतना मन नहीं कर रहा था, फिर भी वहाँ पे जाके चेक करना पड़ा कि क्या रीज़न है। चेक करने में पता चला उसमें पेट्रोल गायब है, मतलब कि पेट्रोल जो है ख़त्म हो गया है कैसे तो भी। और इसके बाद एक और सरप्राइजिंग फैक्ट बताता हूँ कि हम लोगों ने चिप्स वगैरह खरीदे थे रेलवे स्टेशन पे, ठीक है, खाने के लिए, और मैंने उसको 200 की नोट दिया था, उसने रिटर्न मुझे पैसे नहीं दिया और ट्रेन आ गई और मैं वहाँ से हट गया थोड़ा सा साइड में बात करने लगे हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट, और उस शॉपकीपर के बाजू में खड़े थे भाई, उसने एक बार आवाज़ नहीं लगाई और उसने पूरे के पूरे पैसे ले लिया। मतलब इतना ज़्यादा रिग्रेटफुल था ये जब मुझे पता चल रहा था कि बेड पे आते बस बस मैं रिग्रेट में डूब गया था, बिकॉज आपने बारह घंटों तक रनिंग की है सिर्फ एक आधे घंटे के एपिसोड को देखने के लिए, और आपके कुछ पैसे भी खत्म हो चुके हैं, कुछ यानी बहुत ज़्यादा पैसे, खाना पीना सब कुछ भूल के मैं भाई डायरेक्ट सो गया उस दिन। ये सारी की सारी चीज़ें बुरे ड्रीम से कम नहीं थी, अनबिलीवेबल।